हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि आपका गेट का एग्ज़ाम आ गया है और आपका केमिस्ट्री का एग्ज़ाम की बात करूँ तो फिफ्थ फेब को है। तो अब आपको जो सबसे ज़रूरी बातें ध्यान रखनी है वो है कि अपना ADMIT CARD आपको DOWNLOAD करना है और जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है वो आपको पता होनी चाहिए ADMIT CARD DOWNLOAD करने के बाद कि आपको क्या चीज़ें हैं जो एग्ज़ाम में ले जानी है और क्या नहीं। तो वो मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ, क्योंकि आप बहुत बार पूछ रहे हैं कि क्या इंस्ट्रक्शन है, क्या चीज़ें फॉलो करनी है, तो मैं आपको बता दूँ। ये वैसे अगर आप ADMIT CARD DOWNLOAD करेंगे तो स्टार्टिंग में ही आपको मिल जाएगा, पर फिर भी मैं आपको बता देता हूँ अगर आप चाहते हैं कि मेरे से चीज़ें क्लेरिफाई हो जाए तो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको ADMIT CARD की कॉपी निकालनी है, पहला यही लिखा हुआ है। तो आप ADMIT CARD की कॉपी अपने पास रखेंगे और अगर ये उसके साथ आप एक वैलिड फ़ोटो आइडेंटिफिकेशन प्रूफ रखेंगे। तो प्रूफ आपका कुछ भी हो सकता है, वैलिड पासपोर्ट, पासपोर्ट हो, पैन कार्ड हो, फ़ोटो आईडी कार्ड हो, आधार कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो। बाकी अगर ये भी लिखा हुआ है, अगर पुअर क्वालिटी आती है आपके फ़ोटो आइडेंटिफिकेशन प्रूफ में तो आप कोई दूसरा भी रख सकते हैं। तो मतलब जिसमें भी आपकी साफ फ़ोटो नज़र आ रही है वो आप रखें, कहने का मतलब है। दूसरा, ADMIT CARD is considered to be valid only both photograph and signature are clear. तो ADMIT CARD आपका तभी वैलिड माना जाएगा जब आपके फोटोग्राफ और सिग्नेचर दोनों क्लियर आएंगे। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप अपना ADMIT CARD कलर में निकालें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी ऐसा कुछ नहीं है, आप ब्लैक एंड वाइट में भी निकालें, पर जो आपकी सिग्नेचर और फोटो है वो साफ़ आनी चाहिए। तीसरा देखिए, आपको तभी सेंटर के अंदर जाने दिया जाएगा जब आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो वही ADMIT CARD आपको दिखाना है और जो फ़ोटो आइडेंटिफिकेशन प्रूफ दिखाना है वो आपको दिखाना पड़ेगा, तब आपको एंट्री दी जाएगी। फोर्थ पॉइंट है, आपको 90 मिनट्स पहले आ जाना है एग्जामिनेशन हॉल में, जहाँ भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वहाँ पे, ताकि आपकी जो वेरिफिकेशन है वो स्मूथली हो सके। बाकी आप देखेंगे जो एंट्री क्लोज्ड है आपकी, आपको 30 मिनट तक भी जाने दिया जाएगा जब एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा, पर उसके बाद नहीं। तो आप याद रखिएगा, candidate will not be allowed to log in 30 minutes after the start of exam, यानी एग्ज़ाम स्टार्ट होने के बाद आपको 30 मिनट्स तक ही लॉगिन करने दिया जाएगा, उसके बाद आप लॉगिन नहीं कर सकते अगर आपने लॉगिन नहीं किया है तो। और आप देखिए, candidate are can log in start reading the instruction 20 minute before the start of examination. तो आप ऐसे ही सेम इंस्ट्रक्शन जो भी आपके स्क्रीन में दी होगी उस समय, उसे भी आप 20 मिनट्स बिफोर एग्जामिनेशन पढ़ सकते हैं, एग्जाम स्टार्ट होने से पहले। नेक्स्ट है, एक वर्चुअल साइंटिफिक कैलकुलेटर आपको स्क्रीन में ही मिलेगा, कोई भी पर्सनल कैलकुलेटर अलाउड नहीं है और बिल्कुल स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है। तो याद रखिए कि आपको कोई भी कैलकुलेटर नहीं ले जाना है, आपको साइंटिफिक कैलकुलेटर स्क्रीन में ही मिलेगा। साथ में आपको कोई भी chart, table, paper, book, sheet, heavy material, ornaments कोई भी आपको नहीं ले जाने गेट के एग्ज़ाम में। नेक्स्ट पॉइंट है कि स्क्रिबल पैड आपको वहीं प्रोवाइड होगा, जिसको यूज़ करने से पहले आपको अपना नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर उस पर लिखना है। तो यानी कहने का मतलब है कि आपको स्क्रिबल पैड यानी रफ पेजेस एक तरीके से, मतलब रफ एक कॉपी होती है वो मिलेगी, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। मतलब आपको कोई भी पेजेस अपनी तरफ से नहीं ले जाने और साथ में एक ही स्क्रिबल पैड आपको एक टाइम पे मिलेगा। And at the end of examination the remaining scribble pad must be return to the invigilator. आपको जो भी एग्ज़ाम ख़त्म हो और साथ में आप का जब भी एग्ज़ाम ख़त्म होगा आपको स्क्रिबल पैड वापस करना। नेक्स्ट पॉइंट है, candidate must bring their own pen, pencil, transparent water bottle and pocket size hand, hand sanitizer. तो ये चीज़ आप ले जा सकते हैं और ये आपको ले जानी भी है। पेन पेंसिल आप ले जाएँ अगर आपको ज़रूरत है, और जनरली ज़रूरत पड़ेगी ही। और transparent water bottle and photo and and sorry pocket size hand sanitizer भी आप ले जा सकते हैं, कोविड को मद्देनज़र रखते हुए। नेक्स्ट पॉइंट है, candidate are not allowed to bring any items other than those mention above. तो आप इन चारों को छोड़ के कोई भी चीज़ नहीं ले जा सकते, आप याद चीज़ याद रखिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, candidate will not be permitted to leave the examination hall before the end of examination. यानी एग्जामिनेशन के एंड होने से पहले आपको नहीं निकलने दिया जाएगा, पूरे तीन घंटे आपको एग्जाम देना ही पड़ेगा, चाहे आपको आता हो या नहीं आता हो या आपका एग्जाम पहले हो गया हो। नेक्स्ट पॉइंट है, at the time of examination in case there is a restriction on movement in certain area, candidate can use this admit card as a pass for the movement. और ये भी लिखा हुआ है, अगर आपके सिटी में आसपास कहीं भी COVID 19 को मद्देनज़र रखते हुए या किसी भी कारण अगर मूवमेंट में रेस्ट्रिक्शन है तो आप इस ADMIT CARD को यूज़ कर सकते हैं अपने एग्जामिनेशन सेंटर तक पहुंचने के लिए। Candidate are request to follow prevailing COVID nineteen related norms as advice by government. तो आपको COVID 19 के रिलेटेड नॉर्म्स फॉलो करने जो भी गवर्नमेंट ने दिए हैं। तो जनरली आजकल तो कोई भी मतलब ज़्यादा आप देखेंगे नॉर्म्स है नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा आपको मास्क लगाना होता है बस, और बाकी कोई दिक्कत है नहीं। नेक्स्ट लास्ट पॉइंट है, violation of any of the above guidelines, impersonation और breaking of code of conduct for GATE exam will be led to cancellation of candidate of candidature and initiation to legal action. बाकी ये नेक्स्ट पॉइंट यही है लास्ट, बाकी लास्ट पॉइंट यही है, आप कुछ भी वायलेट करेंगे रूल को तो आपको, आपका जो कैंडिडेचर है वो मतलब कैंसिल कर दिया जाएगा। तो बाकी ऐसा तो कुछ आपके साथ होगा नहीं, क्योंकि मुझे पता है आप बहुत अच्छे से एग्ज़ाम देंगे। बाकी इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या मुझे मेल कर सकते हैं। तो I think आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आगे ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.